आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ रिप्रोडक्शन यानी जनन के प्रकार। जनन के तीन प्रकार होते हैं, पहला कायिक जनन, दूसरा अलैंगिक जनन और तीसरा लैंगिक जनन। कायिक जनन, आज हम कायिक जनन का अध्ययन करेंगे, जिसमें कायिक जनन किसे कहते हैं उसके अनुसार कायिक जनन मुख्यतः अनुकूल परिस्थितियों में होता है, जिससे, जिसमें कोशिकाएं टूटने से या उनके खंडन से होता है। कायिक जनन के भी प्रकार है, जिनमें पहला प्रकार है कोशिका विभाजन से। तो एक कोशिकीय शैवाल में कोशिका के टूटने से, जो एक कोशिकीय शैवाल होती है उनमें कोशिकाएं जब टूट जाती है परिस्थिति विपरीत होने पर, तो उनसे क्या होता है, नए शैवाल का निर्माण होता है। दूसरा है हमारा कॉलोनी विभाजन। द्विकोशिकीय शैवालों में कोशिका में खांच बनने से, इसका एग्जाम्पल है सिफेलोस्पेरियम, और हमने यहाँ डायग्राम से भी आपको दर्शाया है। तीसरा हमारा प्रकार है होमो होर्मोगोन। मातृकोशिका के खंडन से हिट्रोसिस्ट के नज़दीक से टूटने से, जो शैवाल की मातृकोशिका होती है उनमें जो हिट्रोसिस्ट को संरचना होती है उसके टूटने से जब संतति शैवाल का निर्माण होता है तो हम उसे कहेंगे होर्मोगोन। होर्मोगोन में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, इसका उदाहरण है नॉन स्टॉक। अगला हमारा है खंडन। द्विकोशिकीय तंतु शैवालों में जब थैलस किसी भी कारण से टूट जाता है तो अलग होकर नए थैलस का निर्माण करता है। इसमें क्या होता है, खंडन में स्फीतित दाब बढ़ने से इसमें कोशिकाएं हैं वो थैलस है वो टूट जाता है, जिससे संतति संतति शैवाल का निर्माण होता है। अगला हमारा है पाँच नंबर होमोस्पोर। ये कौन से शैवालों में होती है, साइनोफाइसी में। साइनोफाइसी तंतुओं के अंतस्थ सिरों पर ये बीजाणु मोटी भित्ति युक्त होते हैं। ये संरचनाएं होर्मोस्पोर कहलाती हैं। जो साइनोफाइसी शैवाल होती है उनकी जो भित्ति होती है मोटी होती है, इसीलिए इन्हें होर्मोस्पोर कहते हैं, तथा मातृपादप से अलग होकर नए थैलस का निर्माण करती है। यहाँ जो हमने गहरे रंग की संरचना दर्शाई है इस डायग्राम में, वो होर्मोस्पोर है। छठा हमारा प्रकार है कंद। कुछ शैवालों में भूमिगत मूलाभास भोजन संग्रहित करके कंद का निर्माण करते हैं, जो मातृपादप से अलग होकर नए पादप का निर्माण करते हैं। जैसे आलू होता है वो कंद होता है, वो भूमिगत जो रूट्स होती है उनमें भोजन के या कार्बोहाइड्रेट के संग्रहित होने से उसका निर्माण होता है। तो इसका एग्जाम्पल हमने यहाँ लिया कारा, और कारा शैवाल में हमने इसे दर्शाया भी है।
अगला हमारा प्रकार है सातवां पत्र प्रकलिका। इसमें है मूलाभास अथवा अक्ष के आधारी भाग से गोलाकार कोशिकाएं लगी होती है जो भोजन संग्रहित करके फूल जाती है तथा मातृपादप से अलग होकर नए थैलस का निर्माण करती है। इसमें जो हमारी रूट्स होती हैं पादप की, उनकी जो मूलाभास यानी मूल के आधार से संरचनाएं, गोलाकार संरचनाएं बनी होती है, यहाँ हमने डायग्राम में दर्शाया, उनसे नए थैलस का निर्माण होता है। इसका भी हमने एग्जाम्पल लिया कारा। अगला हमारा प्रकार है मुकुलन। कुछ शैवालों में पुटिका से एक उभार बनता है जो पट पट द्वारा मातृपादप से अलग होकर नई संतति बनाता है। इसका एग्जाम्पल है प्रोटोसाइकोन। यहाँ हमने डायग्राम भी बनाया है जिसमें एक उभारनुमा संरचना दिखाई है और यहाँ पे वेसिकल बना और इससे हम संतति पादप बन जाएगा। अगला हमारा प्रकार है प्राथमिक तंतु। युग्मनज के अंकुरण से प्राथमिक तंतु बनते हैं जिससे द्वितीयक तंतु का निर्माण होता है जो पादप से अलग होकर नए थैलस का निर्माण करते हैं। एग्जाम्पल है कारा। और यहाँ कारा का एग्जाम्पल दिया है हमने और उसके डायग्राम से भी हमने उसे दर्शाया। तो ये क्या है, प्राथमिक सेल है और यहाँ पे ये सेकेंडरी प्रोटोमेन यानी प्राथमिक तंतु है और ये प्रथम प्राथमिक तंतु है। अगला हमारा लास्ट और दसवां प्रकार है एमाइलम तारे। ये तारे की आकृति की बहुकोशिकीय व संचित भोजनयुक्त कोशिका होती है जो पादप से अलग होकर नए थैलस का निर्माण करती है। इनमें संचित भोजन एमाइलम स्टार्च होता है और इसे हमने डायग्राम से दर्शाया है। यहाँ पे एग्जाम्पल भी कारा है। तो thank you for my watching video and subscribe this channel.